अस्सलाम वालेकुम dear friends, welcome back to my channel and welcome to another video. I hope आप सब ठीक ठाक होंगे। तो जी आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ड्रेस की डिज़ाइनिंग, जिसको मैंने बहुत ही यूनिक और एक डिफरेंट वे में मैंने डिज़ाइन किया है। I hope आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी और आपको आज का डिज़ाइन बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए जी देखते हैं सबसे पहले इसका फैब्रिक। ये है जी इसका फैब्रिक और ये कुछ इस तरह से इसका डिज़ाइन बना हुआ था कि ये देखें, ये दामन पे इस तरह से पूरा फुल बंच बना हुआ है, रोज़ेस के साथ एम्ब्रॉयडरी हुई है, ठीक है। और इसी के साथ देखेंगे आप तो ये है जी एक छोटा मोटिफ यहाँ पे बना हुआ है और ये ना गले की साइड पे आना था, मतलब शोल्डर के पास, लेकिन जब मैं इसकी कटिंग कर रही थी तो ये पूरा फुल निकल रहा था क्योंकि शर्ट की लेंथ जो है वो काफ़ी लंबी थी। तो फिर जी मैंने इसको किस तरह से चेंज किया है और आप भी अगर कोई इस तरह का दामन वाला डिज़ाइन है उसको आप चेंज करके बिल्कुल बनाना चाह चाह रहे हैं तो आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो जी ये देखें इसकी कटिंग मैंने की है और साथ ही ये पूरा फुल बंच जो है ना वो मैं ले गई हूँ नेक साइड पे। शर्ट की कटिंग मैंने की है और साथ में कुछ लेसिंग ये ना घर पे पड़ी हुई थी और कुछ एक दो जो हैं वो मैं लेकर आई थी, ठीक है। ये इस तरह की लेसेस जो हैं वो आम हैं आजकल मार्केट में और मलाई की लेस है, ठीक है। ये मलाई की लेस जो है ना वो कलर भी हो जाती है और वाइट और ब्लैक में जो आ भी रही है, ठीक है। इसी के साथ ये मैं गोटा लेस इस्तेमाल कर रही हूँ, थोड़ी सी मैंने कहा चलो शाइन शाइन आ जाएगी और वैसे भी पड़ी हुई थी तो मैच कर रही थी, ठीक है। तो जी ये मैं साथ इसके ऐड करने वाली हूँ। तो चलिए जी अब आपको दिखाते हैं इसकी फ़ाइनल डिज़ाइनिंग।
हाँ जी, तो ये है इसका फ्रंट और जैसे कि मैंने बताया कि जी फ्रंट साइड थी हमारी, ये वाला जो पूरा फुल मोटिव था ये दामन पे था, ठीक है। इस तरह से बिल्कुल उसका कॉर्नर बना हुआ था फ्रंट साइड पे, ये देखें। और इसको जी मैं इस तरह से करके ऊपर ले आई हूँ यहाँ पे नेक साइड पे, ठीक है। और इसको इस तरह से करके ये बोट गला बनाया इसके अंदर से, सिंपल बोट गला है, ठीक है। और उसके बाद जी ये पैनल इस तरह से डाले हैं, ये देखें जी ये है पैनल। और पैनल्स को ये बीच में से कट नहीं रखा, सिर्फ जस्ट मैंने इस तरह से फोल्ड करके कपड़ा इस तरह करके फोल्ड किया था, ठीक है। इस तरह से ये इस तरह करके रख के और इसके अंदर इस तरह पाइपिंग रख के, तो इसको पाइपिंग नहीं मतलब ये वाली जो आ, मैंने लगाई है इसके अंदर गोटा लेस, ठीक है। तो इसको इस तरह से लगा दिया है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाती हूँ जी इसकी बाजू, और ये है जी इसके बाजू, एक बाजू आया है जी सिंपल, सिंपल मीन्स कि ये देखें जिस साइड पे ये मोटिफ आ रहा है ना, इस साइड पे मैंने प्लेन बाजू रख दी थी क्योंकि हमारे पास एक ही मोटिफ था, ठीक है, एक साइड पे। तो इसको मैं ले आई हूँ इस तरह से बाजू में, ये ये है जी बाजू में इस तरह से ले आई हूँ, ऊपर शोल्डर के पास आ गया है। और इसकी भी इसी तरह से क्या किया है कि इसकी आ, ये वाली इस तरह से बाजू बना दी है। और ये लेस है, इसको मैंने रख के ऊपर लगाया है, ठीक है।
ये है जी, ये इस तरह से, ठीक है। और इसको मैंने लगाया है जी ऊपर रख के और इसको इसके अंदर फिल किया है, ये इस तरह से, ठीक है। और इसके आगे बाजू के आगे भी लगाई है जी ये वाली मैंने गोटा लेस और इसको इस तरह से ये पलटे के साथ मैंने फिनिशिंग की है इसकी। और ये देखें जी ये वाला कपड़ा जो है ना ये इस तरह फूल के साथ बिल्कुल मैच कर रहा है और इस तरह से ना इसके ऊपर भी ये वाला प्रिंट सा जो बना था गोल्डन सा, तो ये इस तरह से इसके साथ मैच कर गया है। और ये है जी इसकी बाजू, ठीक है। और दिखाती हूँ जी मैं आपको इसका फ्रंट, इसका फ्रंट किस तरह से लाए हैं।
ये है जी इसका फ्रंट और इसको जी जी डिज़ाइन किया है इसी तरह से कि ये वाला जो है वो पूरा फुल मैंने जैसे आपको दिखाया कि ये वाला पैनल डाला है। पैनल डाला इस तरह से है कि इसकी वही के कटिंग नहीं की हुई, इसको जस्ट मतलब इस तरह से ये देखें इस तरह कपड़ा फोल्ड करके इसको इस तरह से रखा है, ठीक है। और इसके अंदर ये गोटा लेस लगाई है, ठीक है। और ये इसी तरह से आ रहा है नीचे तक दामन के। और दामन की लेंथ जी इसकी ना लंबाई की लेंथ जो थी वो यहाँ तक ही थी, ठीक है, फ्रंट की लेंथ। और फिर ये वाला कपड़ा जो है ना ये मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा नीचे डाला है, ठीक है, ये यहाँ तक। और ये वाला कपड़ा जो है वो इसी तरह से साथ ही था, इसमें कोई ज्वाइंट वगैरह नहीं था। लेकिन मैंने यहाँ पे क्या किया था कि तीन कट रख के और इस तरह से ये वाली लेस इसके अंदर फिल की है, ये, ठीक है। ये लेस मैंने इसके अंदर फिल की है और इसको लेस को ये तीनों जो है मतलब है कि ये तीन कट्स जो रख के इसके अंदर फिल की है ना लेस, वो है जी चाक तक। यहाँ पे साइड चाक जहाँ तक आएगा ना आपने उससे नीचे रखनी है, ऊपर नहीं रखनी है अगर आप इस तरह की डिज़ाइनिंग करना चाह रहे हैं तो, ठीक है। और क्योंकि ये देखें यहाँ तक रखेंगे तो स्किन जी अगर ऊपर होगी तो वही स्किन नज़र आएगी, तो आपने इसको चाक तक रखना है नीचे, ये इस तरह से, ठीक है। और ये फिर इसी तरह से आ रहा है जी ये वाला कुछ इस तरह से, ठीक है, दोनों साइडों पे। और अगर नीचे आते हैं तो इसी तरह से ये लगाई है जी इस तरह से रिंग रिंग वाली लेस। और ये वाली लेस जो है ना वो आजकल मार्केट में बहुत ज़्यादा आई हुई है, मलाई लेस है, ठीक है। वाइट और ब्लैक में तो बहुत ज़्यादा आ रही हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो कलर जो है ना वो वाइट को करवा सकते हैं, ठीक है। और इसकी भी फिनिशिंग दी है जी इस तरह ये वाली पट्टी के साथ, ये वाली के साथ, ठीक है। और इस तो इसको ना इस तरह से करके इसके साथ इसको अंदर इस तरह से पलटे के साथ लगाया, ठीक है। फिर क्या होता है ना कि इसके जो एज किनारे से होते हैं ना वो इसके अंदर आ जाते हैं और एक बहुत ही प्यारी सी अच्छी सी फिनिशिंग आती है। तो ये है जी फ्रंट और बैक साइड बिल्कुल प्लेन है, बस बैक साइड पे ये वाला मैंने दिया है जी, ये वाला डिज़ाइन, ठीक है। तो चलें जी अब दिखाती हूँ मैं आपको इसका ट्राउज़र, कि ट्राउज़र को किस तरह से डिज़ाइन किया है। हाँ जी, तो ये है जी इसका ट्राउज़र। और ट्राउज़र देखें उसी तरह से मैच किया है इसको शर्ट के साथ ही, ठीक है। इसके सबसे पहले तो मैं आपको दिखाऊं कि नीचे ये वाली चीज़ पे वही जो दामन पे लेस इस्तेमाल की है ना, ठीक है, वही लगाई है यहाँ पे, ये बिल्कुल नीचे, ठीक है। और उसके बाद जी ये देखें चार ये वाली लाइनें मैंने उससे लगाई हैं, ठीक है, नलकी का धागा डाल के चार चार और चार आठ, हाँ आठ धागे डाल के इस तरह से करके और फिर ये इस तरह से सिलाई लगाई है, ठीक है। ये सिलाइयाँ हैं, चार सिलाइयाँ लगाई हुई हैं। ये क्या था कि मैं आपको दिखाती हूँ कि ये जब मैंने इसको इसके साथ फोल्ड किया ना ये वाली साइड को, ठीक है, तो क्या हो रहा था कि यहाँ पे एक सिलाई नज़र आ रही थी, वही जो हमारी ट्राउज़र के पांचे की जो सिलाई होती है वो थी, ठीक है। उसके बाद मैं चाह रही थी कि दो तीन यहाँ पे ना पिन प्लेट्स डालूँ, लेकिन क्या था कि पिन प्लेट्स डाली और फिर जी सफाई वो नीटनेस नहीं आ रही थी, क्योंकि एक वो वाली सिलाई भी आ रही थी जो हमारी पांचे की यहाँ पे होती है ना सिलाई, वो वाली सिलाई के साथ फिर कुछ समझ नहीं आ रहा था कि जो पिन प्लेट्स थी ना वो ऊपर नीचे हो रही थी और कुछ ख़ास मुझे लग नहीं रहा था, ठीक है। फिर जी मैंने ये कुछ सोचा कि इसी के साथ फिर मैंने ये जी ये सिलाई लगाई, ठीक है, वही सिलाई जो लगानी थी, तो बॉबिन पे मैंने डाल के आठ धागे डाल के उसके साथ सिलाई लगा दी और उसी के साथ फिर मैंने ये तीन और सिलाइयाँ लगा दी। तो इस तरह से ये चार सिलाइयाँ लग गई हैं, ठीक है। और ये देखें जी इस तरह से हम सा एक आ रहा है जी इस तरह से थ्रेड के साथ, ये इस तरह से, ठीक है। उसके बाद मैंने वही लैस जो बाजू पे लगाई है, बाजू पे मैंने लगाई थी जी रख के लैस इस तरह से, ठीक है, मैंने ऊपर रख के लगा दी थी। लेकिन इसके साथ क्या किया है कि यहाँ पे इसको जी कट रखा है, बिल्कुल यहाँ से जैसे लैस फिल करते हैं उसी तरह से, लेकिन ये इसको फिल नहीं किया, इसको इस तरह से ऊपर लगाया, ठीक है। बीच में से कट कर दिया था दोनों साइडों पे, यहाँ पे ऊपर और नीचे दोनों साइडों पे जी सिलाई लगा के और इस तरह से करके ये इसको फिल किया है, फिल नहीं किया, ऊपर रख के लगाया। तो ये यहाँ पे से नीचे से इस तरह से कट है, ठीक है, जाली जाली सी नज़र आ रही है और स्ट्रेट बिल्कुल इस तरह से पजामा है, ठीक है। ये जी तो कैसी लगी आपको आज के ड्रेस की डिज़ाइनिंग? आई होप अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, क्योंकि मैं जी लाने वाली हूँ आप सब के लिए इस तरह की बहुत सारी वीडियोस जो आपके लिए जी डिज़ाइनिंग में हेल्पफुल हो सकती हैं। तो मैं मिलती हूँ जी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रखिएगा अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल। Thanks for watching जी, अल्लाह हाफिज़।